पड़े स्टेडियम में। फिर हमने
नहीं, Ankit Bainyapuria एक रोल मॉडल तो देखो हो गया है। तो जब उसने अनाउंस किया था ना कि मैं 75 हार्ड कर रहा हूँ,
मिनट फिर की पीटी
तो मेरे मन में आया था कि मैं भी इसको करूँ, इसके साथ ही।
इसकी तरह करते
फिर
मैं इस challenge को एक्सेप्ट करता हूँ और मैं इसमें पार्टिसिपेट ले रहा हूँ।
हम्म हम्म।
वार्म अप उसके बाद हमने लग, उसके बाद लगाए
इनके कुछ रूल थे। पहला रूल तो था कि स्मार्ट वॉच परचेज करो, बारह सौ की मैंने ले ली।
बारह सौ की वो खरीद ली। ठीक है।
पूरी दिनचर्या की जो वीडियो बना के आपको Instagram पे पोस्ट करनी है।
उसके बाद आगे दोस्तों हम भुजंगासन पे।
बच्चे भी कह रहे थे पापा खाओगे क्या? कष्ट तो होगा लेकिन आप लगे रहो, डटे रहो ना आप।
हम्म हम्म।
शीर्षासन
दोस्त कह रहा था यार मैं भी कुछ करूंगा यार,
जी सारन आज है मेरा थर्टी डे challenge का आखिरी दिन।
मैं 75 और करूंगा अभी। हाँ मैं तो कहूंगा ये कि, कि 10 दिन का करो यार, टारगेट रखो आप, आप एक टारगेट रखो।
फिर हमारे चैनल पर। हाँ छोटे से शुरुआत करें।
हाँ
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कंचन टीवी, भारत आज Haryana आज के इस संयुक्त इंटरव्यू में। पिछले काफ़ी दिनों में आपने देखा होगा कि हेल्थ को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर और प्रैक्टिस एक्सरसाइज को लेकर बहुत ही ज़्यादा अवेयरनेस फैली है। Ankit Bainyapuria या फिर देसी टार्जन का आप नाम लेंगे, बहुत सारे वीडियो सोशल मीडिया पर है। 75 डेज़ 30 डेज़ का एक challenge होता है। सफीदों के एक छोरे ने, सफीदों के एक लड़के ने वो challenge किया है। अपनी नौकरी के साथ साथ वो challenge पूरा किया 30 डेज़ का। क्या वो challenge था और क्या क्या डिफिकल्टीज थी और क्यों किया गया, वो सारी बातें करेंगे। एक शख्स मेरे बिल्कुल दाईं तरफ़ बगल में बैठे हैं, किसी परिचय के मोहताज तो नहीं है, फिर भी मैं बता दूँ, Raju पूरा नाम है राजकुमार, Raju राजकुमार सफीदों से हैं।
राजकुमार।
और Raju, मैं चाहूँगा एक बार परिचय दर्शकों को अपना दीजिए आप।
हाँ हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजकुमार, मैं सफीदों से बिलोंग करता हूँ और एक प्राइवेट जॉब करता हूँ छोटी सी।
छोटी सी जॉब करते हैं और challenge कितने दिन का challenge किया और क्या क्या था उस challenge में, वो बता दीजिए।
हाँ हाँ challenge था थर्टी डेज का, जो कि एक विंग्स लाइफस्टाइल्स, जो एक घड़ी की स्मार्ट वॉच, हाँ स्मार्ट वॉच जो है इसकी कंपनी है Wings lifestyles, Wings lifestyle, lifestyles smart watch.
घड़ी, ये घड़ी दिखा ना, नाम क्या है कंपनी का? Wings lifestyle company. मतलब मैं भी सुन के अचरज में था कि एक घड़ी बनाने वाली कंपनी ने एक सिस्टम शुरू किया, challenge शुरू किया और उस मिलके किया था।
हाँ Ankit Bainyapuria के साथ मिलके। हाँ ये I think दो महीने पहले इन्होंने अनाउंस किया था।
और कब किया था ये? जी जी, Ankit Bainyapuria तो वही है जो मोदी साहब से मिले हाल फ़िलहाल।
हाँ हाँ जो हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही। तो उन्होंने ये challenge शुरू किया था, तो उसमें मैंने भी पार्टिसिपेट लिया।
जी।
उनकी कुछ कंडीशनें थी, जैसे स्मार्ट वॉच एक परचेज करनी है तीन लीटर पानी पीना है।
कि, कितने की वॉच है?
ये वॉच है बारह सौ रुपये की।
तो बेच बेच के बारह सौ की आपको?
बारह सौ की बेच के।
<laughs> अच्छा कितने कितनी बिकी होंगी इंडिया में अगर बात करें?
ऐसे कई वॉच बेची है उन्होंने। हाँ। होंगी मेरे ख्याल से तो तीन, साढ़े तीन लाख।
साढ़े तीन लाख लोग इतने अवेयर थे या फिर वो घड़ी खरीदने के इच्छुक थे?
हाँ आराम से। नहीं, वो I think thirty day challenge जो करना था, उसके लिए I think आराम से हो सकता है।
जी साढ़े तीन लाख लोगों ने किया पूरा हुआ किसी का?
हाँ पूरे भी हुए हैं, पूरे हुए हैं।
मैक्सिमम कितने लोगों का हुआ होगा?
अभी तो रिज़ल्ट आना बाकी है, बीस तारीख को रिज़ल्ट है।
अच्छा अभी आपका हो चुका है?
बीस नवंबर को हाँ मेरा हो चुका है।
ठीक
तो जो करना था चैलेंज वो बीस नवंबर से पहले ही कंप्लीट होना चाहिए था, सभी का।
ठीक है।
तो बीस नवंबर को रिज़ल्ट आना है।
Raju ने कर दिया।
हाँ मैंने कर दिया है।
क्या क्या था उस challenge में? कौन कौन सी एक्सरसाइज थी? कौन कौन सी दिक्कतें थी? क्या क्या था वो सारा दर्शकों को बता दीजिए।
हम्म इनके कुछ रूल थे। पहला रूल तो था कि स्मार्ट वॉच परचेज करो।
बारह सौ की वो खरीद ली।
बारह सौ की मैंने ले ली, ठीक है।
ठीक है।
सात सौ की भी है, आठ सौ की भी है, ठीक है।
<laughs> अच्छा सस्ती भी है।
हाँ सस्ती भी है, इससे महँगी भी है।
ठीक है।
तो मैंने एक स्मार्ट वॉच ली, उनका एक ये कंडीशन थी कि स्मार्ट वॉच लो। दूसरी कंडीशन थी कि उनको तीन लीटर पानी पीना है डेली, सुबह से शाम तक आपके दिनचर्या में, ठीक है।
हम्म हम्म सुबह से शाम तक। ठीक। सुबह शुरू किस टाइम होगी ये दिनचर्या?
सुबह आप किसी टाइम भी कर सकते हो, पाँच बजे के बाद, छः बजे, हाँ जब भी आप उठते हो, हाँ।
जब भी आप उठते हो, कोई लेजी है, सात आठ बजे उठने वाला, वो भी?
अब जैसे मुझे ऑफ़िस जाना है, नौ बजे मेरा ऑफ़िस होता है, तो मैं कोशिश यही करूँगा कि सुबह कैसे उठूँ, पाँच बजे उठूँ, छः बजे उठूँ।
जी। तो सबसे पहले क्या करते हैं?
तो सबसे पहले अभी एक मिनट, एक वॉच खरीदनी है, तीन दूसरा था इसका कि तीन लीटर पानी पीना है, हर रोज़ एक सेल्फी डालनी है Instagram पे, और जो भी आप सुबह वर्कआउट करते हैं शाम को work, selfie selfie with me, selfie with me, हाँ खुद में, ठीक है।
ठीक है। तीन लीटर पानी आपने पीना है, ठीक है। जी। सेल्फी विद daughter या सेल्फी विद तिरंगा? <laughs> खुद की। ठीक है।
तो दूसरी थी कि वीडियो बनानी है सुबह के वर्कआउट की, शाम के वर्कआउट की, फास्ट फ़ूड नहीं खाना है, ड्रिंक नहीं करनी है, स्मोकिंग नहीं करनी है, मतलब कि इन चीज़ों का परहेज था। घर का खाना।
Raju इनमें से क्या क्या करते थे जो अब नहीं किया तीस दिन?
हाँ मैं फास्ट फ़ूड खाता था, ठीक है। मैं
घर वाले देख रहे हैं, आपके जो मित्र जिनके साथ आप गिलासी भिड़ाते थे वो भी देख रहे हैं, जिनके पास फास्ट फ़ूड खाते थे वो भी देखते हैं।
हाँ मैं फास्ट फ़ूड भी करता हूँ, ड्रिंक भी करता हूँ। हाँ मैं ड्रिंक भी करता हूँ, हाँ ड्रिंक ज़्यादा नहीं करता, कम करता हूँ, लेकिन वो
तो झूठ मत बोलिएगा। कितना करते थे, कितना कित, मात्रा कितनी थी?
बहुत कम है, जैसे ओकेजनली, ओकेजनली हाँ ओकेजनली जैसे दो तीन पैक ले लेता था।
नहीं, साठ एम एल तो डॉक्टर भी बताते हैं, महीने में पंद्रह दिन में।
हाँ महीने में हो जाती थी।
चलिए, चलिएगा चलिएगा, जिनको नहीं
ले वो भी अभी मैंने छोड़ दिया है, वो मैंने छोड़ दिया अभी।
ये तो तीस दिन छोड़ी ना।
<laughs> हाँ नहीं आगे भी कंटिन्यू कर रहा हूँ मैं शायद।
चलिए, फास्ट फ़ूड में क्या खाते थे?
फास्ट फ़ूड में जैसे मैं हॉट डॉग खाता था।
फेवरेट है आपका?
हाँ।
हफ़्ते में खा लेते थे, हफ़्ते में दो बार खा लेते थे?
हफ्ते में एक बार बच्चों के साथ, हाँ खाते था।
हफ़्ते में एक बार खाते थे। तीस दिन उसको छोड़े रखा, मन तो बड़ा किया होगा।
हाँ छोड़ दिया। हाँ गोलगप्पे खाने का भी मन करता है।
<laughs> लेकिन अवॉइड किया आपने।
हाँ छोड़ दिया।
लेकिन इस इस
स्वीट मीठा, मैं बहुत मीठे का बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ, बिल्कुल छोड़ दिया।
वो भी छोड़ा, ठीक है।
दिवाली, पहली दिवाली ऐसी गई जिसमें मैंने मीठा नहीं खाया, फीकी दिवाली रही।
फीकी फीकी दिवाली रही। <laughs> बम पट
और जिसमें जिसमें कि मेरी मिठाई की दुकान है, और पूरे दिवाली मैंने मिठाई बेची है, वीडियो में भी है।
अच्छा ये दिवाली ये दिवाली में मिठाई की मिठाई आप बेची है, दुकान कौन चलाते हैं?
मेरे पापा मेरे पापा की दुकान है, पानीपत।
पिताजी की कहाँ है दुकान? अच्छा पानीपत में।
हाँ।
मिठाइयाँ लोगों को बेची लेकिन खुद नहीं खाई।
खुद नहीं खाई, बहुत मन किया लेकिन कंट्रोल।
कंट्रोल कैसे हुआ?
हाँ बस कर लिया।
चलिए मतलब challenge पूरा करना था।
challenge था, हाँ challenge था। खुद खुद के साथ भी लड़ाई है, खुद के साथ भी लड़ाई है।
ठीक। खुद के साथ। वो आपने कर दिया, उसके बाद क्या क्या स्मोक वगैरह आप करते नहीं मुझे लगता है?
हाँ ये हो गया, वो एक सेल्फी हो गई, और एक साथ में क्या था कि आपकी जो पूरी दिनचर्या की जो वीडियो बना के आपको Instagram पे पोस्ट करनी है, Ankit Bainyapuria और विंग्स लाइफस्टाइल्स को टैग करना है।
हम्म हम्म। टैग करना है।
हाँ डेली ये इनके रूल थे।
आप करते थे? आप करते थे?
हाँ मैं डेली करता था।
मैंने देखा है शायद सोशल मीडिया पे, मैंने देखा है, बिल्कुल मैंने देखा भाई Raju कर तो अच्छा।
हाँ आपने देखा होगा। हाँ
मैं दो दर्शकों को बता दूं कि Raju और मैं एक ही कॉलेज में पढ़े हैं, <laughs> स्कूल में, सीनियर सेकेंडरी स्कूल में इकट्ठे हम पढ़े हैं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ इकट्ठे की Raju, अच्छे मित्र भी हैं तब से।
को स्कूल में। हाँ स्कूल में भी। हाँ हाँ हाँ।
वो एक अलग विषय है कि मैं मीडिया में चला गया, Raju भाई अपना यहाँ पे अपने काम में रह गए।
हम्म।
तो वो challenge आपने एक्सेप्ट किया, उसकी बात की, वो आपने किया।
एक्सेप्ट किया।
उसके बाद क्या क्या और चीजें थी जो करनी होती थी इसमें?
सबसे पहले तो मैं बताऊंगा कि मैंने एक बार challenge तो मैंने Instagram पे डाल दिया कि मैं इस challenge को एक्सेप्ट करता हूँ और मैं इसमें पार्टिसिपेट ले रहा हूँ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वॉच भी मैंने मंगा ली थी, लेकिन दूसरे दिन मेरा मन कर गया था यार कैसे करूँगा मैं, मुश्किल है, मैं कैसे करूँगा यार, सुबह कैसे उठूंगा मैं।
ठीक है, मुश्किल आ गई। जोश जोश में कह तो जोश जोश में कह तो दिया।
हाँ कह तो दिया, मैं कैसे करूँगा यार, मैं सुबह नौ बजे ऑफिस होता है, तैयार भी होना होता है, तो आठ बजे तैयार होना पड़ता है, नहाना धोना खाना पीना सब होता है, तो सुबह मुझे उठना पड़ेगा पाँच बजे।
फैमिली में हेल्प किसने की challenge को पूरा करने में, किस किसने हेल्प किया आपके?
फैमिली में मेरी वाइफ है, मेरे बच्चे बच्चे हैं, तो सबने हेल्प की है वैसे तो।
अच्छा, कैसे कैसे उनकी क्या कंट्रीब्यूशन रहा इस पूरे challenge को पूरा करने में?
कंट्रीब्यूशन एक तो मेरे बेटे का राजेश ने मेरी वीडियो बनाई सारी।
ओके।
<laughs> हाँ कैमरा मैन रहा एक लड़का, तो दोनों ही मतलब कि एक नहीं था तो दूसरा सही।
कैमरामैन राजेश जी। और वाइफ ने डाइट का ध्यान रखा?
वाइफ ने डाइट का भी ध्यान रखा और उसने मतलब कि जैसे हम जैसे जलेबी खा रहे हैं तो उसने ऐसे दिखा दिखा के खाई भी है।
<laughs> मतलब ये कंट्रीब्यूशन है।
मिठाई खा रहे हैं, हाँ बच्चे भी कह रहे थे पापा खाओगे क्या, जलेबी खाओगे क्या,
मतलब पूरी फैमिली ने <laughs> डिमोटिवेट पूरा किया।
हाँ पूरा खा लो, वो नहीं क्योंकि जलेबी मेरी फेवरेट है मीठा।
मतलब मतलब जब कोई आप, जैसे हमने रामायण महाभारत में भी देखा कि हम कोई हवन यज्ञ करते हैं, कोई बड़ा अनुष्ठान करते हैं, तो बीच में विघ्न डालने वाले आते हैं।
हाँ वेगन डालने वाले बहुत होते हैं। मेरा भाई भी था, हाँ दिवाली पे जैसे छोटा भाई आया तो उसने वैसे बोला कि आज तो ले लेते हैं, ठीक है पैक वैक, तो मैं ठीक है ले तू ले भाई।
तो फैमिली थी यहाँ से। अच्छा। अच्छा, क्या नाम, क्या नाम है भाई का?
चमन।
अब खुश होता होगा देख के।
<laughs> तो उसने बोला भी पैक वैक ले भाई, थोड़ा सा आ जा लेते हैं, ये करते हैं, दिवाली है भाई इकट्ठे होते हैं कई बड़े महीने में, तो उसके साथ ही लेता था मैं पहले भी।
हम्म हम्म हम्म। अवॉइड किया सारा।
हाँ उसने ली, मैंने नहीं ली।
डेडिकेशन इतना डेडिकेशन आया कहाँ से? क्या मतलब एक जज्बा था इसके पीछे की वजह क्या है जो एकदम सब कुछ छोड़ दिया एक कहने भर से आपने?
वजह एक
Ankit Bainyapuria को इस रोल मॉडल मानते हैं या अपना खुद का दृढ़ निश्चय को मानते
हाँ। नहीं, Ankit Bainyapuria एक रोल मॉडल तो देखो हो गया है पूरी I think पूरे इंडिया के लिए हो गया है वो तो रोल मॉडल हो गया है वो तो।
हैं? यूथ का। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जब उसने वो, मैं उसको काफ़ी टाइम से पहले से ही फॉलो कर रहा था, तो जब उसने अनाउंस किया था ना कि मैं 75 हार्ड कर रहा हूँ, तो मेरे मन में आया था कि मैं भी इसको करूँ, इसके साथ ही।
इसकी तरह करते ठीक है, सेम सेम टाइमिंग पे।
हाँ हाँ, मुझे वो ज़्यादा लगा नहीं कि सुबह उठ के एक्सरसाइज करनी, क्योंकि मुझे एक्सरसाइज का शौक है।
पहले करते हो जिम में देखा है, अच्छे से देखा है।
हाँ, पहले भी करता हूँ मैं जिम में, हाँ, लेकिन कंटिन्यू नहीं कर पाया हूँ, कर पा रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने उस, मुझे लगा कि यार ये कोई मतलब कर सकते हैं यार, ऐसे तो है ऐसा।
तब मन में आ गया था लेकिन बाद में किया आपने।
हाँ हाँ, लेकिन मेरा ये था कि यार मैं कैसे करूँगा, मैं फैमिली मैन हूँ, मैं जॉब करता हूँ, लेकिन सुबह उठ के भी वो वर्कआउट करना, फिर वीडियो बनाना, फिर उसको एडिटिंग करनी वीडियो की।
हम्म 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 ओके, वो टुकड़ों में सारा दिखाना कि सुबह शाम का इकट्ठा तीस सेकंड में शायद वो कर देते हैं आप लोग।
हाँ सब, हाँ ये मैंने किया। आ, नहीं तीस दो मिनट की वीडियो बन जाती है, दो मिनट ढाई मिनट का वीडियो बनता है, डेली डालना होता है।
दो मिनट का वीडियो रहता है वो और वो डेली डालना होता है, मतलब एक एक्स्ट्रा काम बढ़ गया आप।
हाँ, मैं रात को बारह बजे सोता हूँ वीडियो एडिट करके, पाँच बजे।
ओ, और सुबह उठते हैं आप पाँच बजे। थकानी शरीर ने जवाब नहीं दिया, थकान रहती होगी, हार्डवर्क बहुत होता था,
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। हाँ, थकान है, अगले दिन वर्कआउट नहीं हो पाता।
लेकिन आपने किया।
मैंने किया।
ठीक है।
हाँ, शरीर
और डाइट में क्या क्या रहता था पूरा दिन?
डाइट में जैसे सुबह उठ के मैंने गर्म पानी पी के, जब आप मेरी वीडियो देखोगे तो उसमें पता लग जाएगा वैसे तो, लेकिन जैसे मैंने गर्म पानी पी के फिर ड्राई फ्रूट्स जैसे मैं लेके आया, मैं कभी ड्राई फ्रूट्स नहीं लेके आया था पहले, जैसे मैं जिम करता था तो दूध और केले, देसी घी ये खाता था, हाँ ये चलता था।
हम्म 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 हम्म। देसी सिस्टम चलता था अपना,
तो जैसे Ankit Bainyapuria की वीडियो देखी तो उससे थोड़ा सा मैंने कॉपी किया है कि जैसे ड्राई फ्रूट्स खा के निकल गए सुबह, एप्पल खा के निकल गए, बनाना खा के निकल गए, एनर्जी आती है उससे, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है बॉडी पे। उसके बाद फिर एक्सरसाइज करता था स्टेडियम में, क्योंकि इसमें रूल था कि एक आउटडोर करनी है, एक इंडोर होती है, ठीक है।
इंडोर करने दोनों आप करते थे।
हाँ, तो दोनों मैं सुबह जाता था आउटडोर करने के लिए स्टेडियम में, सुबह का अच्छा लगता है मुझे। शाम के मैं करता था जिम, ठीक है।
ठीक है, आने के बाद ऑफिस साढ़े पाँच पौने छः, छः बजे आप पहुंचते हैं।
हाँ, ऑफिस से अभी अभी जाऊंगा मैं, हाँ हाँ अभी जाऊंगा मैं, सात बजे जाता हूँ जिम।
ठीक है, वो करेंगे आप।
हाँ,
तो अब उसको कंटिन्यू कर रहे हैं आप?
अभी कंटिन्यू कर रहा हूँ, कुछ और ऐड ऑन कर रहा हूँ, जैसे कोई एक बुक है नॉन फिक्शन, जैसे किताब होती है गीता हो गई, ये ऐड करूंगा मैं उसमें भी, क्योंकि विंग्स लाइफ स्टाइल्स ने उसको अवॉइड किया हुआ था कि आप किताब, मैं उसको अब आगे ऐड ऑन करूंगा।
जी जी जी, वो पढ़ना शुरू करेंगे आप, लेकिन आप उसको एड ऑन करेंगे। सुबह दोपहर रात को क्या खाने में क्या लेते थे?
खाने में सुबह जैसे वही ब्रेकफास्ट था अपना लोकल, दो रोटी सब्जी दूध, दूध मेन रहता था मेरा, एक रोटी दो रोटी सब्जी दूध, ठीक है। दोपहर को भी दो रोटी एक कटोरा दही, दही मेन है इसमें, और ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में एक नाश्ता होता था, जैसे दो केले हो गए या पीनट्स हो गए, ड्राई फ्रूट्स हो गए।
तो सा, साथ लेके जाते थे ऑफिस?
हाँ, मैं साथ रात को भिगो के सुबह ले जाता था कई बार, हाँ ले जाता था।
लेके जाते थे।
लंच के बाद फिर शाम को एक पीनट्स या मूंगफली या कोई कुछ भी एक अच्छी चीज़ जो भी नमकीन टाइप कुछ भी हो गया अपना, वो ले लेता था शाम को चाय। <clears throat> शाम को चाय, चाय के टाइम।
और रात को?
हाँ, रात को मैं अभी ओट्स ले रहा था। अब मैंने उसमें रोटी अवॉइड कर दी थी रात को। अब कई बार मन करता था एक रोटी मैं ले लेता था, बाजरे की या आटे की एक रोटी।
थोड़ा थोड़ा सा खा के भूख तो नहीं रहते थे कि भूखे तो नहीं रहते थे?
हाँ। नहीं, ओट्स खा के हाँ चल जाता था।
काम चल जाता था।
उसके बाद वर्कआउट के बाद भी मैं जैसे मैंने प्रोटीन नहीं लिया अब की बार, क्योंकि सही बताऊँ मेरा प्रोटीन का था नहीं बजट अभी।
लेकिन मुझे बस इतना बता दीजिए, आपने challenge कर लिया, तीस दिन का पूरा भी कर लिया, किस तरह का फील होता है, कैसा लगता है?
हम्म। हम्म। फील एक ये फील आता है कि आप ना लाइफ में एक टारगेट रखोगे ना, मेन काम है टारगेट रखने का,
और उसको अचीव करना।
उसको अचीव आप कर जाओगे, आप कर जाओगे। टारगेट रखो पहले। एक होता है ना कि शादी की डेट फिक्स होगी, वो बहुत जल्दी आती है फिर वो कोई भी डेट होगी जाए हमारे होती है कि कोई भी डेट रख दी ना आपने तो वो बहुत जल्दी आती है।
हम्म,
तो टारगेट जैसे मैंने रखा था कि 16 नवंबर का, मुश्किल नहीं आती है, कष्ट कष्ट तो होगा लेकिन आप लगे रहो, डटे रहो ना, आप आप डटे रहो उस पर, आपको पता भी नहीं चलेगा कब चले गए 30 दिन।
तो फिर अचीव करने में मुश्किल नहीं आई यार। हम्म
मैंने दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन मुझे पता लगा कि हाँ यार आज तीसरा दिन है यार।
कभी ऐसा लगा इस दौरान कि यार गलत पंगा ले लिया, छोड़ दूं?
हाँ हाँ लगा मुझे।
कई बार हुआ? कब लगा?
मैं दिल्ली चला गया था तो वहाँ भाई के पास था, तो जैसे दिल्ली में मेरे पास सोर्स नहीं था, जैसे जिम नहीं जा सकता था, तो मैंने दोनों टाइम आउटडोर ही किया, जैसे किसी पार्क में जाके।
जी। हम्म हम्म
पार्क में भी लोगों ने बोला क्या कर रहा भाई, दिल्ली में कर ही नहीं सकते यार वर्कआउट।
<laughs> जी जी।
हाँ, फिर मैं सिग्नेचर टावर था दिल्ली में, वहाँ गया, वहाँ भी मैंने की तो एक्सरसाइज। तो उस टाइम मतलब लगा, छोटा भाई बोल रहा है क्या कर रहा है यार, क्या हो जाएगा इससे यार।
लगा कि यार फंस गया, क्या जरूरी है?
मैं यार ये जरूरी नहीं है कि मैं अपने खुद के लिए कर रहा हूँ ना, मैं अपने आप को देख रहा हूँ कि मेरे अंदर है क्या, मैं गट्स है, मैं क्या कर सकता हूँ।
हाँ, क्या मैं कुछ कर भी सकता हूँ, क्या वो challenge एक्सेप्ट कर सकता हूँ?
हाँ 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 हाँ।
वो वो एक सोच पैदा हो गई।
और
अब तीस दिन के बाद बढ़ाने वाले हैं।
तीस दिन के बाद बढ़ाऊंगा मैं।
रोल मॉडल Ankit Bainyapuria थे आपके, अब क्या Raju भी किसी के रोल मॉडल बने हैं इस challenge के बाद?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। पब्लिक के बाद पास ही है।
रिएक्शन आए होंगे, कमेंट्स आए होंगे?
रिएक्शन ऑफिस में एक दो दोस्त हैं जिम जा रहे हैं।
जी।
<laughs> अभी शुरू किया है।
देख के शुरू हो गए। जी।
एक आज ही था दोस्त, कह रहा था यार मैं भी कुछ करूंगा यार, वो घर की जिम है उसकी।
<laughs> अच्छा, वो करेगा, यानी यानी बदलाव आया है।
हाँ कह रहा मैं करनी चाहिए यार, करना चाहिए। देखो एक सबसे अच्छी बात है, Haryana में भी अपने कहावत है बहुत अच्छी है, मैं एक लाइन बोलूंगा उसके अगली लाइन आप खुद बोल दोगे। पहला सुख,
निरोगी काया।
ठीक है, ये बात है, ये सबको पता है, सबको पता है कि शरीर अच्छा है, मतलब रखना है, फिट रहना है, करता नहीं है।
जी। सबको पता लेकिन कर नहीं कोई पाता, कर नहीं पाता। चलिए मतलब फैमिली फै, जी जी, यानी दोस्त और फैमिली में कुछ चेंजेस आए हैं उसके बाद?
मैं यही कहूंगा कि करो यार, सुबह उठ के कम से कम। फैमिली में हाँ चेंजेस आए हैं कि सभी ने कॉन्ग्रेचुलेशन बोला है, और सभी अब ये, ये कह रहे हैं कि हाँ तू तो कर ही सकता था।
जी।
<laughs> तू तो कर सकता था।
पहले जो मुश्किल लग रहा था अब कह रहे हैं कर सकता था।
हाँ।
चलिएगा इसके बाद आप कितने दिन का challenge करने वाले हैं?
मैं 75 और करूँगा अभी।
कब कब शुरू करेंगे?
आई थिंक एक दो दिन बाद क्योंकि मैंने बुक से एक मंगवाई है।
एक दो दिन बाद। अभी अच्छा अच्छा अच्छा।
एक बहुत अच्छी बुक है आई थिंक किसी ने सुनी भी नहीं है I think वो बहुत कम सुनी है।
तो अभी दबा के अपनी पसंद की चीज़ें खाने वाले हैं, गोलगप्पे, शोलगप्पे, आपके वो बर्गर शर्गर।
नहीं अभी अब रोक लग गई है तो अब मन नहीं करता।
अब नहीं खाओगे?
हाँ अब नहीं खाऊँगा।
बिल्कुल छोड़ दिया।
हाँ छोड़ दिया।
ड्रिंक।
हाँ बिल्कुल ज़ीरो है।
बिल्कुल।
ज़ीरो।
ओकेशनली भी।
नहीं बिल्कुल ज़ीरो।
ब्याह शादी में भी नहीं।
ना ना ना। अब तो कोई शायद मुझे टोकेगा भी नहीं।
अच्छा पता चल गया कि भाई साहब।
हाँ challenge कर रहा है।
<laughs> चलिएगा भाई साहब। ये Raju राजकुमार हमारे मित्र भी हैं, लेकिन उससे बढ़ के अब इन्होंने थर्टी डेज़ का challenge जो Ankit Bainyapuria ने दिया था, वही Ankit Bainyapuria जो मोदी साहब के साथ जाकर और फ़ेमस हो गए। फ़ेमस तो वो पहले भी थे।
हाँ।
चलिएगा बहुत बहुत बधाई कंचन टीवी और Haryana Aaj, भारत आज की तरफ़ से भी। Raju भाई, आप यूँ ही रिकॉर्ड बनाते रहे और ऐसे ही काम करते रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है भाई थैंक यू.
आप आए हमारे स्टूडियो।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी।
चलिएगा भाई, कैसा आपको इंटरव्यू लगा बताइएगा। जस्ट जहाँ हम थे, जैसे थे वैसे इंटरव्यू कर दिया। जर्नल सा इंटरव्यू था, एक जर्नल सी टॉक टॉक थी, बातें थी, वो हमने रिकॉर्ड कर ली। कैसी लगी बताइएगा। अगर आप भी इस तरह का इंटरव्यू चाहते हैं, आपने भी कुछ किया है या आप भी challenge कर रहे हैं या करने वाले हैं, तो ज़रूर संपर्क कीजिएगा नीचे कमेंट में। हम नंबर दे देंगे या फिर हमारे चैनल पर।
हाँ मैं तो कहूँगा यही कि, कि दस दिन का करो यार टारगेट रखो आप। आप एक टारगेट रखो हाँ।
हाँ छोटे से शुरुआत करें। चलिए चलिए।
कोई भी।
चलिएगा हाँ जाते जाते आप ही संबोधित कर दीजिए अपने दर्शकों को।
हाँ बिल्कुल दोस्तों आ, कोई भी अगर परेशानी आती है कुछ भी बात अगर पूछनी है तो आप कमेंट्स में यशपाल भाई से भी पूछ सकते हैं मुझसे भी पूछ सकते हैं।
नहीं भाई, मेरे से कुछ ना पूछना, इसी से पूछना, जिम के बारे ज़ीरो पता है, डाइट के बारे ज़ीरो पता है, मीडिया के बारे अपने को पता है, डाइट के बारे, जिम के बारे इस भाई को, Raju को पता है।
<laughs> हाँ मुझे हाँ।
नंबर नीचे दे दिया जाएगा, आप कॉल कर लीजिएगा।
हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद, बने रहिएगा हमारे साथ।